Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप लोग ठीक ही होंगे। दोस्तों, आप लोग के सामने मैं एस एल आर पिन लेकर आया हूं, जो इसमें वायरिंग करना है, माइक जो लगाया जाता है, तो इसको सेटिंग करना है, किस प्रकार ये सेट होगा ये वायर, तो आप मेरे वीडियो में बने रहिए ताकि आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आने पाए। देखिए मैं एक एक पिन को कैसे सेट कर रहा हूँ, एक एक सामान को कैसे मैं लगा रहा हूँ। तो मैं लगाने के बाद मैं वायरिंग करूँगा, तो कैसे वायरिंग होगा तो मेरे वीडियो में बने रहिए ताकि अच्छी तरह से आप लोगों को समझ में आने पाए। देखिए मैं किस तरह से सेट करने जा रहा हूँ। तो देखिए इसको मैं अंदर से ठेल करके बाहर कर दिया। अब इसको मैं वायर को काट रहा हूँ ताकि ये कटने के बाद में मैं इसको जोड़ सकूँ। देखिए जो लाल वायर है एक अलग ही वायर है जो नीला कलर का है हल्का सा, तो इसको मुझे सोल्डरिंग कर देना है। सोल्डरिंग करने के बाद इसको मुझे जोड़ना है फिर। तो सोल्डरिंग होने के बाद मैं इसको जोड़ूंगा। देखिए जो लाल वायर है, ये लाल वायर एस एल आर पिन में हम जोड़ेंगे तो कहाँ पर हम जोड़ेंगे तो आपके मैं दिखाता हूँ। इस पे दो लिखा हुआ है, देखिए दो लिखा हुआ है, तो इस पे हम लाल को जोड़ेंगे। लाल को जोड़ने के बाद में फिर आगे बढ़ूंगा काम किस प्रकार। दूसरे नंबर पर कहाँ जोड़ेंगे हम तार, कौन तार जोड़ेंगे, तो मेरे वीडियो में बने रहे ताकि आप जानने पाए। तो देखिए अब मैं जो दूसरे रंग का तार है जो हल्का सा ब्लू है, तो इसको मुझे जोड़ना है। अब मुझे लाल वाली वायर जोड़ना है जो दो नंबर होता है उसमें जोड़ देना है। ब्लू वाला वायर को मैं जोड़ चुका हूँ, थ्री नंबर और वन नंबर में मिला करके आपस में टच करके जोड़ दिया हूँ। अब मुझे रेड कलर का मुझे जोड़ना है। तो देखिए मैं रेड कलर को टू नंबर में जोड़ चुका हूँ। मैं अच्छी तरह से इसको जोड़ लूँ, उसके बाद मैं आगे बढ़ूँ।
दोनों तार आपस में लड़ना नहीं चाहिए, शॉर्ट नहीं होना चाहिए, नहीं तो माइक चलेगा नहीं। तो मैं आपको दिखाऊंगा, दोनों वायर को जोड़ करके चेक करूंगा कि क्या ये माइक काम करेगा कि नहीं करेगा, बिना मशीन बिना बाजा के। देखिए महीन काम है, जल्दी काम हो नहीं रहा है, मैं फिर भी जोड़ रहा हूँ। अब वायर जुड़ चुका है। अब इसको मुझे सेट कर लेना है। रिंग को लगाना है, रिंग को मैंने लगा दिया और बैक से टाइट कर दिया जो पीछे से था। अब देखिए मैं चूड़ी टाइट कर रहा हूँ, आगे बढ़ गया। अब मुझे जो jack pin होता है इसमें वायरिंग करना है। तो देखिएगा, पहले मैं इसको चेक कर लूँ एसएलआर पिन को लगा करके कि क्या काम हुआ सही कि नहीं हुआ। चेक करूँगा मल्टीमीटर डिजिटल मीटर से। तो देखिए काम कर रहा है, ऑफ के देखिए ऑफ हो गया। अब रेड वायर को मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ। अब रेड वायर जो है इसको मुझे अंदर करना है, तो अंदर भी कर लिया। अब रेड वायर, अब रेड वायर में मुझे जोड़ना है, जो बीच वाला तार होता है जो छोटा है वो रेड वायर उसको जोड़ना है उसमें। तो मैं इसमें भी पेस्ट लगा रहा हूँ, सोल्डरिंग कर रहा हूँ। तो देखिए सोल्डरिंग होने के बाद मैं इसको इस वायर को जोड़ूंगा। जब तक इसमें सोल्डरिंग नहीं होगा तब तक वायर नहीं जुड़ेगा।
तो पहले इसको मैं अंदर कर लिया, अब मैं सोल्डरिंग कर रहा हूँ। जो ब्लू तार था उसको मैं टच कर लिया, जोड़ लिया। अब रह गया रेड कलर का, तो रेड कलर को जोड़ूंगा। अब मैं सारे वायर को जोड़ चुका हूँ। अब मुझे चेक करना है अच्छी तरह से कि क्या वायर सही से जुड़ा है या नहीं। तो देखिए, मीटर को चला रहा हूँ, नंबरिंग बता रहा है कि वायर अच्छी तरह से जुड़ चुका हुआ है। वायर जुड़ चुका है अच्छी तरह से। चेक भी कर रहा हूँ, चेक भी हो गया, तो सही है सब।